साथियो एक ऐसा कांटेदार चुहा जो सांप भी इसे खाना पसंद नहीं करता है ये सांप भी इसको छुता नहीं है और नाहीं बिल्लियां इसे छुती है ये सबसे आजीब जिसे हम हेज हॉग के नाम से जानते हैं कांटेदार चुहा सुजारू तो साथियो जिसने दी है जिन्दगी उसका साया भी नजर नहीं आता यू तो भर जाती है जुलियां मरग मगर देने वाला नजर नहीं आता उनकी परवाह मत करो जिसका विश्वास वक्त के साथ बदल जाए परवाह सदा उनकी करो जिनका विश्वास आप पर तब भी रहे जब आपका वक्त बदल जाए तो साथियो यूटूब चैनल में आपका स्वागत है और आज हम हेज हॉग के बारे में कुछ बताने जा रहे हैं अगर छूदो तो काटा फुटबॉल गोल चारो तरफ काटा ही काटा इसका मुक अहार क्या है छोटा छोटा खास करके कीडा मकोडा मेढख चिपकिली गिरगीट और सबसे देखने में अलग अदभूत जिसे साप को भी भय लग जाता है साप भी से दूरी बना लेते हैं चुकि जब इसे खत्रा महसूस होता है तो फुटबॉल की तरह गोल हो जाता है तो साथियों ध्यान रहे इसे इंगलिस में हेज होग खास करके हिंदी में काटेदार चुहा और बंगला में सुजारू के नाम से जानते हैं ये बिलकुल जहरिला नहीं होता है तो साथियों सबसे बड़ी सकती सहन सकती है सयम ऐसी सवारी है जो अपने सवार को गिरने नहीं देती ना किसी के कदमों में ना किसी के नजरों में इंसान के लिए दो ही चीजे अहम है गुरू का डर और गुरू का डर रहेगा तो इनसान गुनाहों से बचता रहेगा गुरू का डर रहेगा तो उसकी रहमते बरस्ती रहेगी तो साथियों ध्यान रहे आज इसे हम प्रकृतिक परवेश में गलीज कर रहे हैं एक बार इसको गोल दिखलाय जाए चारो तरफ काटा ही काटा देखने में बिचित्र और साथियो ये काटा चूब रहा था इसलिए हमने तुरंट छोड़ दिया तो आग इसे हम चाहते हैं कि रिलीज कर दे हमेशा हमेशा के लिए तो साथियो पिकनिक प्लेस माइथन पंचत डेम है इस बार माइथन खासर के जीरो माइल डेम में कुल मिलाके हमारे नौलेज में आया है कि लगभग पांच से साथ डेथ हुआ है इस पीड फास्ट चलाने में तो साथियो सेब ड्राइब सेब लाइब जो हुआ नसा का सिकार उसका उजड़ा घर दुआर और परिवार तो जितने भी मौते हुई है नसा के कारण नसा से यूथ यूवा पीड़ी इतना ज़्यादा फास्ट चला रहे हैं गारी कि वो गारी कंट्रोल से बाहर हो जाती है और कहीं न कहीं टकरा करके ब्रेन हैमरेज से उनकी मौत हो जाती है तो साथियो जो हुआ नसा का सिकार उसका उजड़ा घर दुआर और परिवार हम इसे रिलीज करने आए हैं और इसमें इस चला जाएगा जाइए जाइए आप जाइए जाने दीजी जानगी वो दिरे दिरे ठीक चला जाएगा इसी नेचर में घुमता फिरता रहेगा तो साथियो इनहीं सब्सब्दों के साथ जय हिन जय भारत और हम गर्व से कहेंगे बंदे मातरम